हेलो फ्रेंट्स आज मैं बनाने जा रही हूं पोहे से नास्ता तो फ्रेंट्स आज इसे की रेश्पी लाई हूं और बहुत जल्द बन भी जाता है ये देखिए हम एक कप पोहा लिए हैं जिसे चूरा भी कहते हैं तो ये पतला वाला है इसको हम पहले धुल लेते हैं धुल कर पानी निकाल कर आते हैं और ये देखिए फ्रेंट्स हम धुल लिए हैं पोहा को तो पतला वाला है तो इस तरह से हुआ है इसको हम साइड रखते हैं और ये देख तो बारीक वाली ही लीजेगा अगर नहीं है तो उसको मिक्सर जार में मध्टोर सच लगए तो इसमें थोड़ा ही तोड़ा कर मिला हमाइंगे अर यह देखिए फ्राइं फानी नहीं डाले हैं मठसे अम इसको और इस तरह से अब हम । इसमें नोछ दाल रहे हैं को हम चुटा चुटा हम काट लिया हैं इसको डाल देंगे एक प्याज मिर्चा है कटा हुआ उसको डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पत्ती है तो फ्रेंग्स हम इतना डाल रहे हैं आप इसके जगा कोई भी सब्जी डाल सकते हैं पत्ता गोभी बारिक काटकर डाल सकते हैं गाजा डाल सकते हैं अपने पसंद की कोई भी सब्जी डाल सकते हैं तो अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा रेट चिली फ्ल और नमक स्वादनुसार इसमें बडाल दिये हैं और यह जो चूरा भीगा है न यह दिखिए एकदम इस तरह सो गया है फुल कर एकदम इसको हम इसमें डाल लेंगे और हाथ की वदशस से इसको अच्छी तरह से सानेंगे समुक्स कर लेंगे अच्छी तरह से तो फ्रेंस हम बहुत जादा पानी नहीं डाले हैं और नहीं ज्यादा डालना है यह बहुत ज्यादा गीला नहीं करनें चाहिए यह तरह भी तरह यह अच्छी तरह मिक्स हो गया है तो चलते हैं गैस की तरह और यह दैखे फ्रैंस जला कर रख दिए हैं तो इसको हम इस तरह से ले लेंगे और इस तरह से दबा कर कि इतना इतना बड़ा सेफ बनाएंगे गोला बनाकर हम डालेंगे फ्रेंट यह देखिए इस तरह से दूसरा वाला भी इसी तरह डाल देंगे अगे देखिए फ्रेंट इस तरह से हम शेकेंगे पीसे आप कम तेल में भी बना सकते हैं अच्छी तरह से बहुत ज्यादा तेल नहीं इस्तमाल होता है तो यह तरह से हेल्दी भी है आराम से आप इसको बना कर खा सकते हैं यह देखिए तेल जैसे इस तरह से तवे को हम कर रहे है तो यहां तक में आ जाये थोड़ा जो अच्छी तरह से तिक जाये यह दिखे अब इससे हम पलटेंगे यह दिखे इस तरह से पलट लेंगे, इतना अच्छा कलर आया है, बहुत अच्छे तरह से सेख केंगे फ्रांस, उलट पुलट करके, बहुत तेश्टी तो लगता है फ्रांस, और खेल्दी भी है, और बहुत कम तेल में बनता भी है, तो आप इसे जरूर राई कीजिए, सब जिक चुका है, तो उलट उलट करके, हम चारों तरफ से सेख के हैं, यह देखिए, इसको हम सब निकाल लेते हैं, अब बाकी का डाल लेंगे, और यह देखिए फ्रांस, बाकी का भी हम इसा तरह सेख लेते हैं, और यह देखें friends, सब सिक चुका है, तो अब इसको भी हम उताल लेते हैं, और यह देखें friends, हमारा healthy नास्ता तयार है, पोहा से बना हुआ नास्ता कितना ज्यादा टेश्टी बना है friends, आप जरूर एक बार ट्राई कीजिए, और किसी भी चड़नी के साथ आप अपने मन चर्णी के साथ खा सकते हैं और चाय से ऐसे भी खाएंगे ना तो बहुत ज्यादा टेस्टी लगेगा तो फ्रेंस आज की अगर रेस्पी अच्छी लग रही है थोड़ा सा भी आपको पसंद आता है तो प्लीज लाइक कीजेगा सेयर कीजेगा सस्क्राइब कीजेगा मिलते ह आपको मेरी रेस्पी थोड़ा सावी पसंद आई है अच्छी लगी है तो जीद लाइक कीजेगा सेयर कीजेगा सस्क्राइब कीजेगा